तो फ्रेंड्स, आप सभी का मेरे चैनल पे स्वागत है। अगर आप नए हैं, पहली बार मेरी वीडियो देख रहे हैं और मेरी वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबा दें ताकि आपको नई वीडियो की नोटिफिकेशन मिल जाए। और अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी भी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करें। और दीपावली पास में है और दीपावली हो और मीठा नहीं बना ऐसा होता नहीं है। ज़्यादातर हम सभी ही मीठा बना रहे होते हैं अच्छा अच्छा पकवान बना रहे होते हैं, लेकिन दीपावली में हमारे पास इतना काम होता है कि हम थक जाते हैं और टाइम की भी कमी होती है और हमें लगता है कि जो गेस्ट आ रहे हैं उन्हें भी कुछ अच्छा खिलाना है। तो ये रेसिपी आज आपके लिए है और ये काफ़ी ही ये रेसिपी टेस्टी बनता है। इसके लिए ब्रेड ले लेंगे और ब्रेड के साइड के टुकड़े को कट करके निकाल लेंगे और इसको स्क्वायर शेप में काट लेंगे। आप किसी भी शेप में काट सकते हैं, मैंने तो स्क्वायर शेप में कट किया हुआ है। उसके बाद एक पैन लेंगे और इसको हम मीडियम फ्लेम पे गर्म कर लेंगे। फिर इसमें तेल डालेंगे और थोड़ा सा घी डाल लेंगे। आप चाहे तो पूरे घी में भी इसको फ्राई कर सकते हैं। और लो फ्लेम पे फिर इस ब्रेड को हम अच्छे से फ्राई कर लेंगे। ब्राउन कलर होने तक पलट के अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और ये आप ध्यान ज़रूर रखना कि ये जले नहीं, अगर आप फ्लेम तेज़ रखोगे तो ये जल जाएगा, इसलिए आप स्लो फ्लेम पे ही करना। और इसको फ्राई करके इसको हम अच्छे से फिर साइड में रख देंगे। फिर दूसरा पैन लेंगे और पैन को हम गरम करेंगे। इस टाइम में हम फ्लेम को लो रखेंगे और दूध इसमें डाल देंगे उबालने के लिए। दूध मैंने आधा लीटर लिया हुआ है, आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा ले सकते हैं। दूध को हम फिर मीडियम फ्लेम पे बॉयल कर लेंगे। जब ये अच्छे से बॉयल हो जाए, उबलने के बाद इसमें हम चीनी डाल लेंगे। चीनी मैंने आधी कटोरी ली हुई है, आधी कटोरी मतलब पाँच छः चम्मच आप इसमें चीनी डाल लेंगे। और दो चम्मच कस्टर्ड पाउडर लिया हुआ है। इस पाउडर को हम एक कटोरी में ले लेंगे और दूध डालेंगे। दूध गर्म नहीं डालेंगे, ये नॉर्मल टेम्परेचर का ही दूध डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे ताकि इसमें गुठलियाँ न रह जाए और फ्लेम लो ही रहे। और इसमें हम धीरे धीरे कस्टर्ड को डाल देंगे और डाल के इसको अच्छे से हम चलाते रहेंगे ताकि ये इसमें गुठलियाँ ना पड़े। लगातार चलाते रहेंगे और दो मिनट में ही ये गाढ़ा हो जाएगा। जब ये गाढ़ा हो जाए तो फ्लेम को बंद कर दें। फिर उसके बाद जो हमने ब्रेड को फ्राई करके रखा हुआ था एक कटोरे में डाल लेंगे और इसमें गरम-गरम ही कस्टर्ड को हम डाल देंगे। ठंडा करके डालेंगे तो अंदर तक ये नहीं जाएगा। इसमें आप चाशनी भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरह भी आप बनाएंगे तो काफ़ी अच्छा ये टेस्टी होता है। और इसमें आप ड्राई फ्रूट्स अपने हिसाब से डाल लें, आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स पड़ा हुआ है। फिर इसको आधे घंटे के बाद इसको आप फ्रिज में डाल दें और ठंडा करके एंजॉय करें। आपको अगर कोई और रेसिपी देखना हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं और आप अपना प्यार इसी तरह बनाए रखें और वीडियो को लाइक ज़रूर करें।